बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का। आज की ये वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है class 12 के history यानी कि इतिहास सब्जेक्ट के लिए। इस वीडियो में हम आपकी फर्स्ट बुक के चैप्टर नंबर 4 विचारक विश्वास और इमारतें, इसके बारे में बात करेंगे। बेसिकली इस चैप्टर से संबंधित आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर निकल सकते हैं उन सभी को कंप्लीटली हम यहाँ पे समझने वाले हैं। और ये वो क्वेश्चंस हैं जो कि मोस्टली आपके एग्जाम्स में ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं, यानी कि जो आपके 10 इयर्स के एग्जाम्स हैं उसमें इस चैप्टर से संबंधित जो क्वेश्चंस लिए गए हैं मोस्टली रिपीटेड हैं, उन सभी को बहुत अच्छे तरीके से हम यहाँ पे समझने वाले हैं। ठीक है, तो बहुत ज्यादा चांसेस हो जाते हैं आपके अगले एग्जाम में इन क्वेश्चंस के आने के। तो चलिए शुरुआत करते हैं। बेसिकली यहाँ पे हमने टोटल जो है वो 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए, शॉर्ट क्वेश्चन जो कि आपके history के पेपर में 3 या 4 मार्क्स में आपसे पूछे जाते हैं। तो इन सभी क्वेश्चंस को कंप्लीटली इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे। और सबसे अच्छी बात, ये जितने भी क्वेश्चन रहेंगे उन्हें मैं आपको हिंदी मीडियम में बहुत अच्छी तरीके से समझा दूंगा। इवन इंग्लिश मीडियम के बच्चों के लिए भी आंसर्स यहाँ पे प्रोवाइड किए जाएंगे। तो सभी बच्चे इस वीडियो को कंप्लीटली जरूर देखिए। ठीक है, चलिए अब शुरुआत करते हैं। और एक चीज, जैसा कि आपका ये चैप्टर है विचारक विश्वास और इमारतें, इसमें से अराउंड जो आपका चैप्टर है उसका 50% जो हिस्सा है वो है बौद्ध धर्म से संबंधित। ठीक है, और फिर एक आता है जैन धर्म का, जैन धर्म से संबंधित। तो जैन धर्म के लिए अराउंड मान लेते हैं 5 या फिर 10% हिस्सा है इस चैप्टर का, और 30 से 40% जो हिस्सा है वो आ जाता है हिंदू पौराणिक धर्म के बारे में। ठीक है, तो ये बेसिकली हम कहें तो चैप्टर जो है आधे से ज्यादा बौद्ध धर्म से संबंधित। तो इसीलिए इस चैप्टर का सबसे पहला क्वेश्चन बनेगा, महात्मा बुद्ध इनको ज्ञान कैसे मिला था। ठीक है, पहले इससे पहले कि हम बौद्ध धर्म के बारे में प्राप्त बात करें, बौद्ध धर्म के एक महत्वपूर्ण व्यक्ति जिसकी वजह से बौद्ध धर्म को हम जानते हैं, उन्हें आखिर ज्ञान कैसे मिला, उनका परिचय, उनकी जीवनी, इसको हमें समझना चाहिए। तो इसी संबंध में ये पहला क्वेश्चन, देखो ये क्वेश्चन आपसे 8 मार्क्स में भी पूछा जा सकता है और नॉर्मली 3 या 4 मार्क्स में भी पूछा जा सकता है। महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति, बेसिकली देखो पहले हमें महात्मा बुद्ध के थोड़े जीवन चर्या के बारे में बात करनी होगी। तो महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम था सिद्धार्थ, ठीक है, जो कि शाक्य कबीले के एक सरदार थे, उनके पुत्र हैं। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाएगा कि इनका जन्म कहाँ हुआ था तो आप बताएंगे इनका जन्म जो है वो नेपाल के लुम्बिनी में हुआ था। ठीक है, कहाँ पे? आ, ले, आ, नेपाल के लुम्बिनी क्षेत्र में हुआ था। ठीक है, इनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था। जीवन के कटु यथार्थ, यानी कि जीवन के जितने दुख पीड़ा वगैरह होते हैं उनसे दूर इन्हें महल की, यानी कि इस राजमहल की चार दीवार के अंतर्गत अंतर्गत पाला गया था, सभी सुखों के बीच में। ठीक है, लेकिन एक दिन क्या हुआ, सिद्धार्थ, आप सभी को पता है जब एक ही जगह पे रहते हो तो आपका दिमाग ना थोड़ा सा इधर उधर भटकने लगता है। तो इसीलिए एक दिन सिद्धार्थ ने देखा कि मुझे ना बाहर की शहर करनी है। तो उसने अपने रथकार, उस समय हर एक पर्टिकुलर राजा का अपना एक रथकार हुआ करता था, तो उसने अपने रथकार को मनाया कि चलो हम शहर घूमने के लिए जाएंगे, ठीक है। ये बात उसके माता पिता को नहीं पता थी। तो सिद्धार्थ निकल जाते हैं शहर घूमने के लिए और ये उनकी सबसे पहली यात्रा थी महल से बाहर, बाहरी दुनिया, ठीक है, और जो कि काफी ज्यादा पीड़ादायक रही। अब इन्होंने मतलब इनकी जो यात्रा थी वो पीड़ादायक क्यों रही? क्योंकि इन्होंने एक बीमार व्यक्ति को देखा, फिर एक लाश को देखा, तो इन्हें लगा कि हमारा ये जो मनुष्य का शरीर है इसका अंत निश्चित है, अर्थात हमें एक ना एक दिन अपने शरीर को छोड़कर जाना पड़ेगा। फिर इन्होंने एक अच्छी चीज देखी कि एक कुटिया में एक सन्यासी है, वो एकदम ऐसे मानो कि हालांकि सन्यासी है तो बूढ़ा, लेकिन ऐसा समझ लो कि सन्यासी ना तो बीमारी से, ना तो मृत्यु से, ना ही तो अन्य किसी परेशानी से भयभीत है। ऐसा लगता है कि उस व्यक्ति ने, उस सन्यासी ने शांति प्राप्त कर ली। तो इसकी वजह से सिद्धार्थ जो थे वो अंदर ही अंदर और ज्यादा उत्सुक हुए इस ओर कि मैं भी अब सन्यासी का रास्ता अपनाऊंगा, क्योंकि मनुष्य के शरीर का अंत निश्चित है, तो इससे अच्छा है कि सन्यासी का रास्ता अपना लो। तो इसीलिए उन्होंने सन्यासी का रास्ता अपनाने के लिए उनतीस वर्ष की आयु में गृह त्याग कर दिया, अर्थात अपने घर को छोड़कर वो उनतीस वर्ष की अवस्था में चले गए ज्ञान प्राप्त करने के लिए, ठीक है। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि गृह अवस्था की ये जो घटना है इसे क्या कहते हैं? तो इसके इसे कहा जाता है महाभिनिष्क्रमण। अब इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ ये है कि एक ऐसा परिवर्तन जो ऐतिहासिक तौर पे लोगों को याद रहेगा, तो ये वही दौर था, ठीक है। अब सिद्धार्थ जब वन में चले जाते हैं तो उन्होंने भक्ति करने के, साधना करने के कई मार्ग अपनाए, ठीक है। इसमें से एक मार्ग ऐसा था कि शरीर को अधिक से अधिक पीड़ा दो जब आप साधना कर रहे हो, तो इसके चलते कई बार जो थे वो महात्मा बुद्ध जो थे मरते मरते भी बचे थे, ठीक है। लेकिन फिर उन्होंने देखा कि ना तो मैं ज्यादा कठिन ना ही तो ज्यादा आसान तरीका अपनाऊं, बल्कि मध्यम रास्ता अपनाया और कई वर्षों तक ध्यान करने के पश्चात, वर्षों की कठोर साधना करने के पश्चात एक दिन, एक दिन नहीं मतलब वर्षों से जब आप ध्यान करते रहोगे तो सिंपल सी बात है आपका मन एकाग्र हो जाएगा, आपको ज्ञान प्राप्त होने लगता है। तो फिर बोध गया, यानी कि वर्तमान का जो बिहार है, यहाँ पे बोधि वृक्ष के नीचे बैठे बैठे उन्हें ज्ञान की प्राप्ति होती चली गई। और जैसे उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई तो इस संबंध में वो सिद्धार्थ जिसे पहले ज्ञान का अनुभव नहीं था, वो सिद्धार्थ अब गौतम बुद्ध के नाम से, यानी भगवान बुद्ध के नाम से जाने जाने, ठीक है। तो ये पूरी घटना है कि सिद्धार्थ एक आम व्यक्ति को कैसे ज्ञान की प्राप्ति होती है, कैसे महात्मा बुद्ध का जो जीवन है वो चलता है, ठीक है। अब एक चीज और याद रखना, जिन चीजों को मैंने यहाँ पे अंडरलाइन कर रखा है अलग कलर में, ठीक है ना, एक तरीके से पिंक कह सकते हो या फिर रेड कह सकते हो, और मार्क भी कर रखा है, इन पॉइंट्स को आप जरूर याद रखिएगा, ठीक है। तो महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कैसे हुई, आप इजीली इसे समझ सकते हैं। पहला क्वेश्चन आपको समझ में आ गया, ये तीन या आठ मार्क्स में पूछा जा सकता है।
अब इसी क्वेश्चन को अगर आपसे इंग्लिश में पूछेगा तो पूछ सकता है how did Mahatma Buddha attain enlightenment, या फिर नॉलेज कह सकते हैं आप एक तरीके से, ठीक है। तो सबसे पहले इनके चाइल्डहुड का नाम क्या था, ठीक है, कैसे उन्हें पाला पोसा गया था, फिर वो बाहर जाते हैं, बाहर की यात्रा कैसी होती है, फिर वो किस कैसा यहाँ पे निर्णय लेते हैं, उन सभी को आपको यहाँ पे बताना है। और जब निर्णय ले ही लेते हैं फिर उसके पश्चात जब ये घर से बाहर जाते हैं, फिर इन्होंने जो बहुत सारे साधना के कई पैच से रास्ते थे उनको अपनाया था, और उसके बाद कैसे इन्हें ज्ञान की प्राप्ति होती है, ये आप लिख देंगे, ठीक है। तो हिंदी में मैंने आपको समझा दिया है और इंग्लिश में इजीली आप यहाँ से रीड आउट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड, बौद्ध धर्म की मुख्य शिक्षाएं। ये क्वेश्चन बच्चों आपसे तीन या आठ मार्क्स में पूछा जा सकता है, याद रखेंगे, ठीक है। बौद्ध धर्म की मुख्य शिक्षाएं, तो देखो बौद्ध धर्म की जो मुख्य शिक्षाएं हैं उन्हें सुत्त पिटक में जो कहानियां दी गई, देखो बौद्ध धर्म से संबंधित बेसिकली तीन पिटक हैं, एक है सुत्त पिटक, अभिधम्म पिटक और विनय पिटक। विनय पिटक में बेसिकली जो भिक्षु वगैरह थे इनकी बातों को रखा गया है। सुत्त पिटक में कहानियों के आधार पर बौद्ध धर्म की जो शिक्षा है उनको अंगीकृत किया गया है। अब इन शिक्षाओं में कई कहानियां ऐसी हैं जिसमें महात्मा बुद्ध ने लोगों को अपने विवेक और तर्क के द्वारा समझाया। जैसे आपने देखा था इस चैप्टर में कि एक जो महिला थी, ठीक है, एक महिला जो थी वो अपने मरे हुए बच्चे को महात्मा बुद्ध के पास लाती है और कहती है कि आपके पास इतना ज्ञान का भंडार है, आप इसे जिंदा कर दो। तो महात्मा बुद्ध जो थे उन्हें उस बच्चे को जिंदा करने की बजाय ये बताते हैं कि आखिर मनुष्य के जीवन के लिए मृत्यु क्यों जरूरी है, ठीक है, और वो मान भी जाती है, अर्थात विवेक के द्वारा समझ। अब जो शिक्षाएं हैं वो आपकी यहाँ से लेके, ठीक है, शिक्षाएं पॉइंट नंबर टू से लेके पॉइंट नंबर सेवन तक होती हैं, ठीक है, अर्थात हम बात कर लेते हैं टोटल छह शिक्षाएं आप, छह नहीं सात है क्योंकि एक तो यहाँ पे ये ऐड हो जाती है। बौद्ध दर्शन के अनुसार क्या है, विश्व लगातार बदल रहा है। तो आप क्या रखेंगे, ये जो मैंने अंडरलाइन कर रखा है इनको याद रखेंगे, ठीक है। क्या क्या शिक्षाएं हैं, विश्व लगातार बदल रहा है, विश्व आत्मा विहीन है, अर्थात विश्व में कुछ भी स्थायी नहीं है। इस क्षणभंगुर दुनिया में मनुष्य के जीवन में दुख जो है एक अभिन्न अंग है, बिना दुख के मनुष्य का जीवन हो ही नहीं सकता, और सुख भी है बेसिकली, ठीक है। और अगर हमें अपने इन दुखों से मुक्ति पानी है तो हमें घोर तपस्या के बीच के, घोर तपस्या और मध्यम मतलब कि जो आसान तपस्या है इसके बीच का एक मध्यम का मार्ग अपनाना होगा, तभी हम दुखों से मुक्ति पा सकते हैं। निर्वाण और मुक्ति, अर्थात हम अपने शरीर से निर्वाण के लिए, हमें इस जन्म मृत्यु के चक्र से जीवन की मुक्ति के लिए स्वयं ही कार्य करना होगा, ठीक है। बौद्ध धर्म के अनुसार समाज का निर्माण जो है वो मानव ने किया है, ना कि किसी ईश्वर ने किया है। इसीलिए महात्मा बुद्ध कहते हैं कि जितने भी राजा हैं, गहपति हैं, बड़े-बड़े अमीर लोग हैं, उन सभी को अपने अंडर में कार्य करने वाले लोग, गरीब लोग, इनके साथ में दयावान, आचार्यवान और अच्छा व्यवहार रखना चाहिए। और समाज का निर्माण जब मानव ने किया है तो सिंपल सी बात है, हम व्यक्तिगत अपने प्रयासों के द्वारा इस सामाजिक परिवेश को भी बदल सकते हैं, ठीक है। और सबसे आखिरी पॉइंट ये है, महात्मा बुद्ध ने अपने शिक्षकों को, अर्थात एक सेकेंड, महात्मा बुद्ध का अपने शिक्षक, देखो यहाँ पे शिक्षक और शिष्य दोनों एक समझ लो आप, क्योंकि देखो शिष्य जो थे वो महात्मा बुद्ध के महात्मा बुद्ध के शिष्य की बात हो रही है, और फिर यही शिष्य आगे चल के क्या बन जाते हैं, बौद्ध धर्म के शिक्षक बन जाते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे शिक्षक शब्द का उपयोग किया गया, ठीक है। तो बुद्ध को अपने शिक्षकों के लिए या शिष्यों के लिए आप कह सकते हो एक अंतिम उपदेश कह सकते हो या फिर अंतिम निर्देश कह सकते हो। तुम सब अपने लिए ही खुद की ज्योति बनो, अर्थात तुम्हें अपने लिए खुद की ज्योति बनना है, क्योंकि तुम्हें खुद अपनी मुक्ति का रास्ता ढूंढना पड़ेगा, ठीक है। तो बौद्ध धर्म की ये मुख्य शिक्षाएं हैं। कहाँ से पुनर्निर्मित की गई, सुत्त पिटक में दी गई कहानियों के आधार पे क्या क्या है। लग, विश्व लगातार बदल रहा है, आत्मा आत्म आत्म जो विश्व है वो आत्मा विहीन है, दुख मनुष्य के जीवन का अंग है, दुखों से मुक्ति पानी है तो मध्यम मार्ग का रास्ता अपनाना होगा, निर्वाण के लिए मुक्ति के लिए स्वयं कार्य करना है, समाज के अंदर मानव ने किया है तो इसे बदल भी सकते हैं, एक अंतिम उपदेश। ये सभी पॉइंट आप इजीली यहाँ से बता देंगे, ठीक है। वहीं अगर आपको ये क्वेश्चन इंग्लिश में देखना है तो देख सकते हैं, write the main teachings of Buddhism. Main teachings क्या है बुद्धिज्म की, सबसे पहले आप बताएंगे कि किस तरीके से इसे सुत्त पिटक के अनुसार बनाया गया है और क्या क्या है, वो सारी चीजें आप यहाँ से इजीली फिगर आउट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने आपको समझा दिया है क्वेश्चन नंबर सेकंड भी हिंदी में भी और इंग्लिश में मैंने आपको दिखा दिया, हिंदी में समझा दिया तो इंग्लिश में आप समझ ही सकते हैं, ठीक है। आपको चाहिए क्या एक ट्रांसलेटेड ट्रांसलेटेड कंटेंट चाहिए, वो मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया, सिंपल है। Okay, well question number third question पूछा गया है, बुद्ध के जीवन काल में और उनकी मृत्यु के बाद भी बौद्ध धर्म तेजी से फैलने के क्या कारण? आप किसी भी धर्म को अपनाते हो तो इस धर्म को अपनाने का क्या कारण है, तो इसी संबंध में आपको बताना है। ये जो बौद्ध धर्म था इसके तेजी से फैलने के क्या कारण रहे थे बुद्ध के जीवित रहते हुए भी और मृत्यु के पश्चात भी। तो कई कारण थे, सिंपल सिंपल से मैं आपको चार पांच कारण बता देता हूँ, ठीक है। इसमें से सबसे पहला कारण ये था कि लोग समकालीन धार्मिक प्रथाओं से असंतुष्ट थे, अर्थात उस समय की जितनी भी धार्मिक प्रथाएं वगैरह चल रही थी वो उन सभी से काफी ज्यादा असंतुष्ट, ठीक है। अब द्वितीय ये है कि बौद्ध धर्म में खुद से छोटे या फिर जो भी कमजोर लोग वगैरह होते हैं, इन सभी की तरफ एक मित्रता का भाव, एक करुणा का भाव रखा जाता है, इसीलिए अधिकतर लोग बौद्ध धर्म की तरफ आकर्षित हुए। तीसरा ये कि अन्य जो धर्म वगैरह थे उसमें ये देखा जाता था कि जन्म के आधार पर श्रेष्ठता होगी, अर्थात जैसे मान लेते हैं कि ब्राह्मण धर्म में आप सभी को पता है ब्राह्मणी ब्राह्मणीय सिद्धांतों के अनुसार चार वर्ण थे, तो चार वर्ण में आप आपका जन्म जिस वर्ण में होगा उसी आधार पर आपको कार्य, आपकी श्रेष्ठता बताई जाएगी। लेकिन बौद्ध धर्म में ऐसा नहीं था, बल्कि यहाँ पे आपका आचरण कैसा है, आपके मूल्य क्या है, आपकी योग्यता क्या है, अगर आप उस चीज के योग्य हो तो आपको वैसा सम्मान दिया जाएगा। अर्थात अच्छे आचरण, अच्छे मूल्य तथा महिलाओं एवं पुरुष सभी को समान माना गया था, ठीक है।
और चौथा ये था कि ब्राह्मणवादी जो विचारधाराएं थी इसमें कई जातियों को, कई लोगों को नीच माना जाता था, जैसे कि चंडाल वगैरह, इन्हें अपवित्र भी माना जाता था, लेकिन बौद्ध धर्म में इन लोगों को भी सम्मान दिया गया। तो आप एक चीज देखो, आपके सामने एक धर्म है ए और एक धर्म है बी, ठीक है। ए को हमने मान लिया है बौद्ध धर्म, ठीक है, और बी को मान लिया है जो अन्य धर्म थे। तो अन्य धर्मों में क्या होता है, लोगों के साथ में अत्याचार, लोगों को नीचा दिखाना, लोगों को एक तरीके से कह सकते हैं हाँ अपवित्र मानना, उनके साथ अन्य जो क्रियाकलाप हैं जो कि उनके धर्म को और ज्यादा क्षति पहुंचाते, उनको क्षति पहुंचाते। वहीं बौद्ध धर्म कहता है हमारे लिए सब कुछ बराबर है, सभी हमारे बौद्ध हमारे धर्म में शामिल हो सकते हैं, सभी को समान सम्मान दिया जाएगा, अच्छे आचरण, मूल्य, स्त्री पुरुष सभी इसमें शामिल हो सकते हैं, ठीक है। तो इसी वजह से बौद्ध धर्म जो था वो सैकड़ों वर्षों के दौरान पूरे उपमहाद्वीप में और तेजी से फैला। साथ ही ये मध्य एशिया, मध्य एशिया में फैला, फिर मध्य एशिया से होते हुए China, Korea, Japan, Sri Lanka, Myanmar, Thailand, Indonesia, अन्य कई देशों तक ये फैलता चला गया, ठीक है। ये है आपका आंसर, बौद्ध धर्म के तेजी से फैलने के क्या कारण थे। आपको पता है इसमें से दो से तीन ऑप्शन ही कहीं कहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन इतने पांच पॉइंट शायद ही आपको देखने को मिले। इसलिए मैं कहता हूं कि आप हर एक क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से समझना, क्योंकि हर एक पॉइंट को मैं काफी डीपली पढ़ के आपको समझाता हूँ, ठीक है। Question number third is complete. अब इसी क्वेश्चन को अगर आपको इंग्लिश में देखना है तो देखेंगे, what were the reasons for the rapid spread of Buddhism during Buddha's lifetime, यानी बुद्धा के लाइफ होते हुए भी, इवन आफ्टर डेथ, एवं उनके मरने के पश्चात भी। तो फर्स्ट रीजन क्या था, सेकंड रीजन क्या है, थर्ड रीजन क्या है, फोर्थ रीजन क्या है, और इन सभी रीजनों के बाद ये कहाँ कहाँ तक फैल गया ये भी हमने आपको बता दिया, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड यहाँ पे हो जाता है हमारा कंप्लीट, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। ओके वेल, अगर आपका कोई भी क्वेरी क्वेश्चन डाउट होता है तो आप हमें Instagram पे मैसेज कर सकते हो, ये हमारी Instagram की आईडी है। और हाँ, Telegram group को जरूर ज्वाइन करना। वीडियो देखने के बाद आपको वीडियो कैसी लगती है कमेंट बॉक्स में आप सभी अपना फीडबैक जरूर दीजिए, इससे हमें पता लग जाता है कि हमारी मेहनत कितनी रंग लाई है और आपको कितना समझ में आया, ठीक है। वेल, क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में हमसे पूछा गया है, ईसा पूर्व प्रथम छह शताब्दी का काल विश्व इतिहास में महत्वपूर्ण काल क्यों माना जाता है? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है कि ईसा पूर्व प्रथम शताब्दी का काल विश्व इतिहास में महत्वपूर्ण क्यों माना जाता है। तो इसके ना कुछ ही पॉइंट हैं, तीन ही चार से पॉइंट हैं ज्यादा से ज्यादा। सबसे पहला पॉइंट है चिंतकों का उद्भव। देखो मैं क्या कर सकता था कि आपको सिर्फ और सिर्फ ये लाइन दे देता, ठीक है, और बता देता यहाँ पे ये उदय हुआ, ये ऐसे उदय हुआ, ऐसे उदय हुआ, तो आपको शायद थोड़ी सी कठिनाई होती याद रखने। लेकिन अब मैंने बता दिया कि चिंतकों का उद्भव, तो आपको कुछ चिंतक याद रख लेने, जैसे कि कुछ कुछ सिंपल सिंपल से यूनान में सुकरात, प्लेटो, अरस्तु, भारत में महावीर और बुद्ध, ये भी याद रख लोगे और ये भी लिख दोगे इस पॉइंट में तो भी नंबर मिल जाएंगे आपको। जरूरी नहीं कि ये भी लिखना जरूरी है, ठीक है। हाँ, अगर आपको ज्यादा याद रखना है तो कर सकते हैं, बट मैं सजेस्ट करूंगा आप बस इतना याद रख लेना, चिंतकों का उद्भव जैसे कि यूनान में सुकरात, प्लेटो, अरस्तु, भारत में महावीर, बुद्ध, ठीक है। अगर याद रखना चाहो तो ईरान में जरथुस्त्र, चीन में वासी, ये भी आप याद रखें, ठीक है। सेकंड ये था कि इस समय काल के दौरान इंसान जो था, व्यक्ति जो था, उसने इंसान अपने लिए और विश्वस्ता के बीच में कैसे रिश्ते हैं इसको समझने की कोशिश की। अर्थात वो जिस वर्ल्ड में रहता है उसका उस वर्ल्ड से और खुद से क्या रिश्ता है, क्या नाता है, इसको समझने के ऐसे क्वेश्चन की यहाँ पे शुरुआत हुई समझने। तीसरा, गंगा घाटी में नए नए शहर, नए नए राज्य जो थे वो उभर रहे थे। साथ ही इन राज्यों में नई नई सामाजिक और आर्थिक जीवन के कई तरीके जो है, कई बदलाव यहाँ पे देखे जा रहे थे। और इसी बीच प्रथम शताब्दी ईसा काल के दौरान ही पूर्व वैदिक परंपरा की हमें जानकारी मिलती है, जो कि ऋग्वेद में हमें दी गई है। अर्थात 1500 से 1000 ईसा पूर्व के दौरान संकलित किया गया जो ऋग्वेद है, इससे हमें पूर्व वैदिक परंपरा की जानकारी मिलती है, जो कि इसकी एक विशेषता है, ठीक है। तो आप ये सभी पॉइंट्स इजीली यहां से रीड आउट कर सकते हैं और आप समझ भी सकते हैं। Okay, question number fourth is complete. अब इसी को अगर आपसे इंग्लिश में पूछा जाएगा तो देख सकते हैं, why is the period of first millennium BC considered a turning point in world history. तो क्यों जो टर्निंग कंसीडर्ड करते हैं हम इसे turning point of the world history, क्या क्या वो पॉइंट है इजीली आप यहाँ से रीड आउट कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर फाइव। फाइव में हमसे पूछा गया जैन धर्म की प्रमुख शिक्षाएं। देखो, एक तो था अभी मैंने आपको बताया था बौद्ध धर्म की प्रमुख शिक्षाएं, ठीक है, और एक ही जैन धर्म की। तो इनको अलग अलग से बौद्ध धर्म को आठ मार्क्स में और जैन धर्म को आठ मार्क्स में पूछा जा सकता है। वहीं इन दोनों को एक मिला के भी आपसे आठ मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। अगर मिला के पूछा जाएगा तो आधा आधा लिख देंगे, और अलग से पूछा जाता है मतलब जैन धर्म पूछ लिया, बौद्ध धर्म एक ही पूछ लिया तो आपको पूरा पूरा, ठीक है। जैन धर्म की प्रमुख शिक्षाएं, तो सबसे पहले हमें जैन धर्म के संस्थापक के बारे में समझना होगा, क्योंकि एक ही पॉइंट है सिंपल सा, उसके बाद शिक्षाएं आ जाती हैं। तो जैन धर्म के संस्थापक थे बच्चों स्वामी ऋषभदेव, ठीक है। लेकिन जो भी जैन धर्म के मुख्य शिक्षक है उनका मानना यह कि स्वामी ऋषभदेव इस जैन धर्म को और ज्यादा बढ़ाने के संबंध में बहुत ही कमजोर साबित हुए थे। हालांकि स्थापना इन्होंने की, लेकिन काफी कमजोर थे ये, ठीक है। जैन धर्म में कुल 24 तीर्थंकर हो चुके हैं, आपकी किताब के अनुसार टोटल जो है 24 तीर्थंकर हो चुके थे, जिसमें से 24वें तीर्थंकर थे महावीर, ठीक है। बस ये पॉइंट याद रखना है, स्थापना ऋषभदेव, टोटल तीर्थंकर 24 और 24वें कौन, महावीर, सिंपल सा ही है। अब समझो इसकी मुख्य शिक्षाएं। अब मुख्य शिक्षाओं में आप सिंपल सिंपल से पॉइंट याद रख सकते हो, जैसे कि संपूर्ण विश्व प्राणवान है, जैसे कि पत्थर हो, चट्टान हो, जल हो, जो भी निर्जीव वस्तु है, देखो सजीव वस्तु में तो प्राण है ही, और जो भी निर्जीव वस्तु है उनमें भी प्राण है। संसार की हर एक वस्तु में प्राण है। जीवों के प्रति अहिंसा, अर्थात इंसान, जानवर, पेड़ पौधे और कीड़ों मकोड़ों को नहीं मारना चाहिए। फिर है तीसरा कि पुनर्जन्म का चक्कर, अर्थात आज वर्तमान में हम जो कार्य कर रहे हैं, हम जो कर्म कर रहे हैं, इसी के अनुसार हमारा अगला जन्म निर्धारित होता है। यदि हमें अपने कर्म के इस चक्र से, जन्म मृत्यु के इस चक्र से मुक्ति पानी है तो हमें विहारों में निवास करना होगा। ठीक है, अर्थात संसार के त्याग करने के बाद मुक्ति के लिए विहारों में निवास करना एक अनिवार्य नियम बना दिया गया। ठीक है, याद रखेंगे कौन कौन सा, संपूर्ण विश्व प्राणवान है, जीवों के प्रति अहिंसा, पुनर्जन्म का चक्कर, विहारों में निवास करना, ये पॉइंट। ठीक है, अब आपसे क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि जैन साधु साध्वी के पांच व्रत आप इसमें लिख देना। ठीक है, कौन से, एक है अहिंसा, अर्थात हत्या ना करना, ये बेसिकली इसी का ही पॉइंट है। ठीक है, संपूर्ण विश्व प्राणवान है इसी। फिर है सत्य, अर्थात झूठ ना बोलना, अस्तेय अर्थात चोरी ना करना, अपरिग्रह अर्थात धन को इकट्ठा ना करना, ब्रह्मचर्य अर्थात ब्रह्मचर्य का पालन यानी कि शादी वादी वगैरह ये सब ना करना। तो ये सभी क्या है, ये जैन साधु और साध्वी के पांच व्रत है। जो भी जैन धर्म में साधु बनता था, साध्वी बनता था, उसे ये पांच जो भी व्रत थे ये निभाने पड़ते। ठीक है, तो ये सभी हैं जैन धर्म की प्रमुख शिक्षाएं। ठीक है बच्चों, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ में आया है तो सभी बच्चे एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे हमें कि यस सर हमको समझ में आ रहा है, या फिर भी कोई भी कोई क्वेश्चन डाउट है तो आपको Instagram का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से जाके आप हमसे ओके। तो जैन धर्म की प्रमुख शिक्षाएं यहाँ पे हो जाती है हमारी कंप्लीट। अब इसी क्वेश्चन को तो इंग्लिश मीडियम के बच्चे इजीली देख सकते हैं, write the main teachings of Jainism. Jainism, Jain धर्म की क्या क्या मेन टीचिंग्स हैं। सबसे पहले इसके फाउंडर के बारे में, उसके बाद all possession ritual, non violence towards living beings, the cycle of rebirth, residence in vihars, फिर उसके बाद पांच जो व्रत थे, ये सारी चीजें आप बता दोगे। ठीक है, question number five is also completed. Now question number six, स्तूप क्या थे, यह क्यों बनवाए जाते थे, उदाहरण सहित स्पष्ट करो। बेसिकली स्तूप की अगर हम बात करें तो स्तूप का सांस्कृतिक अर्थ होता है इसका टीला। ठीक है, सांस्कृतिक अर्थ में हम इसे टीला कहते हैं। स्तूप बेसिकली एक पवित्र स्थान हुआ करते थे। अब ये पवित्र स्थान कैसे होते थे, ये कोई एक खास वनस्पति हो, हो सकती थी, एक बड़ी सी अनूठी चट्टान हो सकती थी, या फिर कोई ऐसा प्राकृतिक सौंदर्य जो अन्य जगहों से अलग था, ये वो हो सकता था, या फिर कोई छोटी-छोटी सी वेदी हो सकती थी जहाँ पे कुछ बड़े, बड़े लेवल पे बनाया जाता था, तो वो भी इसमें शामिल हो जाती थी। अर्थात ये सिंपल सी बात है, कुछ भी पवित्र स्थान को स्तूप बना दिया जाता था। ठीक है, अब लेकिन एक चीज यहाँ पे ये देखी गई कि जब बौद्ध धर्म यहाँ पे स्थापित हुआ, बौद्ध धर्म जब बढ़ने लगा, तब ऐसा देखा गया कि बौद्ध महात्मा बुद्ध की जब मृत्यु हो जाती है तो बुद्ध से जुड़े हुए कुछ अवशेष जैसे कि उनकी अस्थियां, उनके द्वारा जो भी सामान उपयोग किया गया था या उसको गाड़ दिया जाना, जो भी उनके वस्त्र वगैरह, उनके सामान वगैरह, उनको गाड़ दिया जाना, उसके ऊपर फिर एक तरीके की संरचना बना देना, उसी को क्या कहा गया है, स्तूप कहा गया है। ठीक है, हालांकि ऐसा जरूर है कि बौद्ध धर्म के बाद ही स्तूप की महत्वता को लोगों को पता चला, स्तूप जो थे बहुत तेजी से फैले, लेकिन ऐसा नहीं है कि स्तूपों का अस्तित्व बौद्ध धर्म के दौरान आया, ये और इससे पहले भी रहे थे, लेकिन तेजी से विकास बौद्ध धर्म के दौरान हुआ था, याद रखेंगे। ठीक है, फिर है तीसरा अशोकवदान ग्रंथ। अशोक ने, अच्छा ये एक पॉइंट है बेसिकली कि अशोकावदान एक ग्रंथ है, बौद्ध ग्रंथ है, इसमें यह बताया गया है कि अशोक, शासक अशोक ने, मौर्य साम्राज्य का शासक अशोक, इसने बुद्ध के अवशेषों के हिस्से को हर महत्वपूर्ण शहर में बांटकर उनके ऊपर स्तूप बनाने का आदेश दिया, जिन्हें आज हम कई स्तूपों के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो स्तूप क्या थे, क्यों बनाए जाते थे, कुछ उदाहरण, उदाहरण है अशोकावदान। अब इसमें आप उदाहरण जो है वो सांची का स्तूप, अमरावती का स्तूप, भरूच स्तूप, ये भी आप याद रख सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गया सिंपल सा। इसी क्वेश्चन को इंग्लिश में देखना है तो देख सकते हैं, what were stupas and why were they built, explain with example. Example मैंने आपको बता दिया हिंदी में, और बाकी का पॉइंट आप यहाँ से इजीली देख सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो question number six is also completed. Now question number seven, स्तूप की संरचना की व्याख्या कीजिए। तो संरचना थोड़ी सी इसकी डिफिकल्ट है, लेकिन आप धीरे धीरे समझोगे तो इजीली समझ जाओगे। देखो इस आ, सिंपल सी बात है कि स्तूप को हम क्या कहते हैं संस्कृत अर्थ में, टीला कहते हैं। तो टीला कैसा होता होगा, ये इसका आ, आधार है। अब टीला कैसा होगा, सिंपल सा इस तरीके का टीला होगा, है ना, ऐसा ही टीला होता है। तो यहाँ पर जो है सिंपल सा क्या बन गया, ये एक आधा गोला बन गया। तो स्तूप क्या था, एक गोलार्ध लिए हुए मिट्टी के टीले से ढका हुआ एक अंड कहा गया, अर्थात अर्धगोलाकार होते थे ये, सिंपल सी बात है, इसे अंड कहा जाता था। ठीक, धीरे धीरे इसकी जो संरचना थी वो काफी जटिल अर्थात ये चकोर हुई, फिर गोल अमदकारों का इसमें संतुलन बनाया गया और उसके पश्चात इसमें ये देखा गया, देखो ऐसी संरचना थी। ठीक है, तो एक सेकेंड, आप किसी भी जब घर वगैरह को देखते हो इस तरीके से एक चकोर टाइप में होता है। ठीक है, और फिर यहाँ पे ये देखते हो कि इसकी ये जो दीवार है यहाँ से इसे ऐसे बनाया जाता है। ठीक है, अर्थात चकोर आकार दे दिया, उसके बाद कई आबादकार के अनुसार इसके संतुलन बनाया गया। अंड के ऊपर एक हर्मिका होती थी, ये हर्मिका जो थी वो छज्जा जैसा एक ढांचा होता था, इसे देवताओं के घर का प्रतीक माना जाता और हर्मिका के ऊपर फिर एक मस्तूल निकलता था जिसे यष्टि कहते थे, इस पर एक छतरी लगी होती थी। आपने मंदिरों वगैरह में भी देखा होगा, वो एक टाइप में त्रिशूल जैसा नहीं होता है, उसी की बात हो रही है। टीले के चारों ओर एक वेदिका बनाई जाती थी, अर्थात ये जो टीला होता था इसके आसपास जो है वो कुछ वेदिकाएं बनाई जाती थी, जो कि ये दर्शाती थी कि ये एक कोई सामान्य घर नहीं है बल्कि एक स्तूप है, एक पवित्र स्थान है जो कि सामान्य दुनिया से इस चीज को अलग करता है। ठीक है, सिंपल सा स्तूप की संरचना के बारे में आप ये पॉइंट याद रखें। ओके, एकदम सिंपल वे में मैंने आपको समझा दिया है स्तूप की संरचना कैसी हो। अब इसी क्वेश्चन को अगर आपको इंग्लिश में देखना है तो देख सकते हैं, explain the structure of stupa. तो स्ट्रक्चर क्या था स्तूप का, इजीली आप यहाँ से इसे रीड आउट कर सकते हैं। ओके, तो 25 मिनट में हमारे 7 क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं, अभी 3 क्वेश्चन हमारे और बाकी। अच्छा, कोई भी कोई क्वेश्चन हो तो उसके लिए Instagram का लिंक ओपन है, आप जाके मैसेज। क्वेश्चन नंबर 1, वैदिक परंपरा में यज्ञों की परंपरा को संक्षेप में लिखें। अर्थात हमें सिंपल सा बताना है यज्ञों की परंपरा वैदिक परंपरा के अनुसार। तो क्या था बेसिकली, तो वैदिक परंपरा के संबंध में वैदिक परंपरा की जानकारी हमें 1500 से लेके 1000 ईसा पूर्व, ठीक है, आप सभी को पता है ईसा पूर्व का जो भी समय होता है वो बढ़ते से घटते क्रम की ओर होता है, यानी कि दो हजार, मतलब सिंपल सा है कि वैसे मुझे समझ नहीं आ रहा कि आरोही अवरोही या फिर अवरोही आरोही कुछ इस तरीके से होता है, ठीक है, अर्थात बढ़ते क्रम से घटते क्रम की ओर होता है ईसा पूर्व, और जब ईसा पूर्व केवल ईसा रह जाता है तो इसे हम छोटे से बड़े रूप की तरफ कहते हैं। ठीक है, तो वैदिक परंपरा की जानकारी हमें 1500 से लेके 1000 ईसा पूर्व के दौरान संकलित जो ऋग्वेद है इससे मिली। इसमें जो यज्ञों की परंपरा है उसके बारे में हमें बताना है। तो यज्ञ जो हुआ करते थे, यज्ञों में मुख्य देवता होते थे सोम, इंद्र और अग्नि। यज्ञ के दौरान जो भी मंत्रों का उच्चारण होता था वो पहले तो मौखिक रूप से, जैसे कि किसी के दादा ब्राह्मण थे तो वो मौखिक रूप से मंत्र बोलते थे, फिर उसका बेटा बोलता था, फिर उसके बेटे, इस तरीके से चलता रहता। लेकिन जब ऋग्वेद का संकलन हुआ तब हमें पता चला कि इन मंत्रों को वेदों में संकलित किया गया ताकि ये आगे भी लोगों तक बने रहे। ठीक है, यहाँ पे ये देखा गया कि जो भी धार्मिक अनुष्ठान हुए होते थे वो सार्वजनिक रूप से किए जाते थे। अब इस दौरान कई बड़े-बड़े यज्ञ होते थे, जैसे कि राजसूय मेघ यज्ञ, इस तरीके से। अब पता है ये राजसूय अश्वमेध यज्ञ क्या था, मान लेते हैं कि एक पूरा का पूरा ये कंट्री है, ठीक है, इस कंट्री में टोटल जो है वो ये हम मान लेते हैं 8 राज्य, ठीक है, ये 8 राज्य, इसमें नाम दे दिया one one two three four five six seven eight, आठ राज्य हैं। तो इसमें एक ए रा, एक वाला राज्य जो है इसने यज्ञ कराया अश्वमेध यज्ञ, ठीक है। तो ये जो अश्व था वो जिस भी राज्य की सीमा तक पहुंचा, मान लेते दूसरे राज्य की सीमा तक पहुंचा और उसने इसे नहीं रोका, तो इस राज्य पर भी इस एक बंदे का एक जो राज्य था जिसने यज्ञ करा आ, किया था उसका जो है वो आधिपत्य यहाँ पे हो जाता था, ठीक है। और फिर वही अगर आगे पहुंचा तो उसका आधिपत्य हो जाता था, आगे पहुंचा उसने भी नहीं रोका तो उसका आधिपत्य, अर्थात जिस सीमा तक ये अश्वमेध जाता था उस सीमा तक उसका अधिकार होता चला जाता, ठीक है।
यज्ञों में जो मंत्र थे वो काफी जटिल संस्कृत भाषा में लिखे हुए थे, जिसकी वजह से केवल और केवल ये मंत्र ब्राह्मण लोग ही उच्चारण कर पाते थे और समझ पाते थे। वैदिक परंपरा में ये देखा गया कि ये जो मंत्र वगैरह होते थे, ये जो अनुष्ठान वगैरह होते थे, इसमें शूद्रों को और महिलाओं को शामिल होने की अनुमति नहीं थी, अर्थात उस समय शूद्र महिलाओं को इस संबंध में शामिल होने की नहीं दी जाती, सिंपल, ठीक है। तो वैदिक परंपरा में यज्ञ की परंपरा के बारे में आपको ये चीज यहाँ पे लिख देनी, ठीक है। सिंपल से आपको ये सारे पॉइंट समझ में आ गए होंगे। मुख्य देव कौन से थे, मंत्रों का उच्चारण, धार्मिक अनुष्ठान, बड़े बड़े यज्ञ, महिलाओं को शूद्रों के यहाँ पे भागीदारी ना देना, सिंपल सा। ओके, आगे देख लेते हैं इंग्लिश में। राइट दी ब्रीफ, हाँ, write in the sorry write in brief the tradition of yagas in the Vedic tradition, ठीक है। अब वैसे यहाँ पे यज्ञस है, अर्थात यज्ञ जो हुआ करते थे, यहाँ पे यज्ञ का थोड़ा सा हिंदी एक इंग्लिश मीनिंग, तो ये सारी चीजें आप यहाँ से इजीली देख सकते हैं। ओके, मैंने आपको बता दिया हिंदी में, इंग्लिश में आप यहाँ से इजीली रीड आउट कर सकते हैं। आगे देखें, क्वेश्चन नंबर आ जाता है हमारा नाइन। ये क्वेश्चन काफी डिफिकल्ट है और शायद आपने इसको पढ़ा भी नहीं होगा अभी तक। क्वेश्चन है, समकालीन बौद्ध ग्रंथों में हमें चौसठ संप्रदायों या फिर चिंतन परंपराओं का उल्लेख मिलता है, जिससे हमें जीवंत चर्चाओं और विवादों की एक झांकी मिलती है, स्पष्ट कीजिए। तो आइए समझते हैं। बेसिकली यहाँ पे जो बौद्ध ग्रंथ है इसमें जो हमें चौसठ संप्रदाय या फिर चौसठ आप चिंतन कह सकते हो, इनका उल्लेख मिलता है। तो इससे हमें जीवन चर्चाओं के बारे में कई अच्छी एक झांकी मिलती है, उसको समझा। तो बेसिकली सिंपल सा कार्य यहाँ पे ये शुरू होता है कि लोग जो थे, देखो जब आंसर लिखोगे तो आपको यहाँ से लेके और ये जो पूरा का पूरा ये जो पॉइंट है यहाँ तक, ये आपको पूरा लिख देना है, ठीक है। उसके बाद लोग जो थे सभी के सभी अपने जीवन के अर्थ को समझने के लिए, अपने जीवन की मृत्यु के अर्थ को समझने के लिए, मृत्यु के बाद जीवन कैसा होता है, पुनर्जन्म क्या होता है, पुनर्जन्म कैसे निर्धारित होता है, क्या पुनर्जन्म अतीत के कर्मों के कारण निर्धारित होता है, तो ऐसे कई सारे सवाल थे जिसकी वजह से लोगों ने बहुत सारी चिंतन परंपराओं का यहाँ पे विका, विकास होने में एक सहाय सहायता की, ठीक है। यहाँ पर यह देखा गया कि इन सभी सवालों के जवाब देते हुए कई शिक्षक जो थे वो घूम घूम कर लोगों को शिक्षाएं प्रदान करते थे और वे आपस में चर्चाएं करते थे, ये शिक्षक। लेकिन ये देखा गया कि ये जो शिक्षक थे जहाँ पे चर्चाएं करते थे उस स्थान को कहते थे कोटागारशाला। क्या कहते थे? कोटागारशाला। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है नुकीली छत वाली झोपड़ी, ठीक है। या फिर कोटागारशाला हो गया, या फिर ये उपवनों में अपनी बेसिकली शिक्षाएं दिया करते थे घूम घूम कर, जहाँ पे ये मनीषी शिक्षक वगैरह ठहरा करते थे। ये भी देखा गया कि ये जो शिक्षक थे इनमें एक दूसरे को लेकर विवाद जब होता था किसी भी चीज को लेकर, तब यदि किसी एक शिक्षक ने अपने एक प्रतिद्वंदी को, मान लेते हैं कि दोनों ही प्रतिद्वंदी हैं बौद्ध धर्म के, ठीक है, एक प्रतिबंधी है ए और एक है बी। ए के पास है टोटल 10 शिष्य और बी के पास भी है टोटल 10 शिष्य। तो यहाँ पे क्या हुआ, बौद्ध धर्म के संबंध में इन दोनों के बीच में हो जाता है विवाद। अब इसमें से अगर इस ए बंदे ने इस बी बंदे को राजी कर लिया, जो भी मतभेद था उसको सुलझा दिया अपने बातों से, तो यहाँ पे बी जो बंदा रहेगा ये भी इसका अनुयायी बन जाएगा और इसके व्यक्ति जो थे शिष्य थे वो भी अनुयायी बन जाएंगे। अर्थात ए बंदे के टोटल जो है वो यहाँ पे इकतीस अनुयायी, सॉरी, अ, इक्कीस अनुयायी हो जाएंगे। ठीक है, तो यही चीज थी कि उस समय ये जो चिंतन परंपराएं या फिर जो समुदाय थे उनका समर्थन घटता और बढ़ता रहता। ठीक है, अब यहाँ पे कई शिक्षक ऐसे भी थे जैसे कि महावीर और बुद्ध वगैरह, तो इन्होंने वेदों के प्रभुत्व पर कई सारे प्रश्न उठाए और कहा कि जीवन के दुखों से मुक्ति का प्रयास जो है वो हर व्यक्ति स्वयं कर सकता है। ये इसके लिए उसे किसी भी, अ, ब्राह्मण के, अ, अनुष्ठान, मंत्र, भगवान की किसी भी आराधना पर विश्वास रखने की जरूरत नहीं है। जबकि ब्राह्मण कहते हैं कि किसी व्यक्ति का अस्तित्व उसकी जाति और लिंग से निर्धारित होता है, उसके जन्म पर निर्धारित होता है। ठीक है, तो जो भी हमें ये 64 परम, अ, संप्रदाय चिंतनों का उल्लेख मिलता है, इसके संबंध में आपको ये आंसर यहाँ पे लिख देना है। ठीक है, इसी क्वेश्चन को इंग्लिश में पूछा जाएगा तो लिख देंगे, in contemporary Buddhist text we found mention of, uh, 24 sects और कॉन्टेम-, uh, ये क्या है, contemplated tradition from which we get a glimpse of the lively disc-, uh, discussion and controversy explain, controversies explain. ये पॉइंट आप लिख देंगे। पहले तो आंसर में आप ये यहाँ से लिख देंगे, उसके बाद ये आंसर लिख देंगे। ठीक है, question number 10 in Hindi, बौद्ध धर्म में नई परंपराओं का विकास होने लगा। ये क्वेश्चन भी आपका 8 मार्क्स में आ सकता है। ठीक है, बौद्ध धर्म में नई परंपराओं का विकास होने लगा। अच्छा, एक चीज बच्चे कहेंगे कि सर इसमें आपने ना एक तो है सांची स्तूप, ठीक है, और एक है अमरावती स्तूप, ठीक है, एक है अमरावती स्तूप। इन स्तूपों के बारे में तो क्वेश्चन बताया ही नहीं। मैं आपको बता दूं कि सांची का स्तूप और अमरावती का स्तूप, इन दोनों को मिलाकर एक 8 मार्क्स का बड़ा क्वेश्चन बनेगा। तो उसे हम जब 8 मार्क्स के क्वेश्चन करेंगे उसमें मैं आपको समझाऊंगा। ठीक है, देखिए तो बौद्ध धर्म में नई धार्मिक परंपराओं का विकास कैसे हुआ। बेसिकली देखो, प्रारंभिक तौर पर बौद्ध मत में निब्बान के लिए, अर्थात निब्बान का मतलब क्या है यहाँ पे कि, अ, इस जन्म चक्र की मृत्यु से, अ, बेसिकली कह सकते हैं कि मुक्ति पाने के लिए, ठीक है। तो प्रारंभिक बौद्ध मत में निब्बान के लिए व्यक्तिगत लेवल पर हर एक व्यक्ति को अपना, अपने लिए कार्य करना होता है। ठीक है, बुद्ध को भी उस समय एक मनुष्य समझा जाता था जिन्होंने अपने व्यक्तिगत प्रयासों से प्रबोधन और निब्बान, प्रबोधन यानी कि और निब्बान यानी कि ज्ञान और इस जन्म, जन्म चक्र की मृत्यु से, अ, मुक्ति पाने के लिए, अ, एक तरीके से मनुष्य के रूप में ही समझा था। ठीक है, लेकिन ये चीज देखी गई, चलो ये तो वो व्यक्ति हो गए जिन्होंने अपने लिए कार्य किया और मुक्ति पा ली।
लेकिन यहाँ पे जितने भी लोग थे उन्होंने एक मुक्तिदाता की कल्पना शुरू कर दी कि यहाँ पर कोई एक ऐसा व्यक्ति हो सकता है जो लोगों को मुक्ति दिलवाए। तो इसी संबंध में एक अवधारणा उभरी है बोधिसत्व की। अब बोधिसत्व को जितने भी लोग थे वो एक बेसिकली करुणामयी जीव मानते थे, अर्थात एक ऐसा व्यक्ति जो कि अपने लिए अच्छे कार्य करता है, सत्कार्य करता है, पुण्य कमाता है, ठीक है, लेकिन वे इस पुण्य का प्रयोग दुनिया को दुखों में छोड़ देने के लिए और निर्वाण प्राप्ति के लिए नहीं करते हैं, अर्थात वो अपने इन कार्यों का दुनिया से छोड़ने के लिए, अपने आप को, अपने दुखों को छोड़ देने के लिए इनका उपयोग नहीं करते, बल्कि वे इन निब्बान से, अपने सत्कार्यों से, पुण्यों से लोगों की मदद करते हैं, ठीक है। बुद्ध और बोधिसत्व की मूर्तियों की पूजा करना इस परंपरा का एक महत्वपूर्ण अंग बनने लगी थी और धीरे-धीरे करके ये बोधिसत्व, बोधिसत्व बुद्ध की मूर्ति और इन सभी की पूजा वगैरह करना, इसने एक नई परंपरा को नाम दिया जिसका नाम था महायान परंपरा, जो कि बौद्ध धर्म की नई परंपरा थी। और वह परंपरा देखो सिंपल सा है कि चिंतन की ये जो नई परंपरा थी इसे महायान के नाम से जाना गया। फिर इन महायानों ने कहा कि बौद्ध धर्म की जो पुरानी परंपराएं हैं उनको अपनाने वाले लोग जो है वो हीनयान कहलाए, ठीक है। महायान नई परंपरा को बनाने वाले, जिसमें बोधिसत्व इनकी पूजा वगैरह करना किया जाता है, और हीनयान जो थे वो पहले के बौद्ध धर्म की जो विशेषता है वो आप बता दें, ठीक है। फिर यहाँ पे एक पॉइंट आएगा हीनयान और थेरवाद। क्या हीनयान थेरवाद है, क्या थेरवाद ही हीनयान है? तो जितने भी महायान के अनुयायी, अर्थात जो कि महात्मा बुद्ध से बौद्ध धर्म की जो नई एक अवधारणा थी उसको अपनाया था, वे सभी तो महायान के अनुयायी दूसरे बौद्ध परंपराओं के समर्थकों को हीनयान के अनुयायी कहते थे। सिंपल सी बात है, जो बौद्ध धर्म की नई अवधारणा उभरी उसे महायान के नाम से जाना गया, और जो दूसरी अवधारणा को अपनाते थे, पहले की अवधारणा को अपनाते थे, उसे हीनयान का अनुयायी कहा गया। परंतु पुरातन परंपरा के अनुयायी खुद को थेरवाद कहते थे। अब ये पुरातन परंपरा क्या है इसके बारे में कुछ बताया तो नहीं गया है, ठीक है। वेल आप इतना याद रखना कि इन दोनों के विपरीत ये दूसरी एक परंपरा थी, पुरातन परंपरा। इन्होंने खुद को थेरवाद कहा था। इसका मतलब है कि वे लोग जिन्होंने पुराने प्रसिद्ध शिष्टक जिन्हें थेर कहते थे, इनके बताए गए रास्ते पे चले, तो यही जो थे वो थेरवाद कहलाते थे। तो एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि हीनयान और थेरवाद कुछ हद तक एक ही थे, ठीक है, याद रखेंगे, ठीक है। बौद्ध धर्म में नई धार्मिक परंपराओं का विकास कैसे होता है, महायान हीनयान का विकास कैसे होता है, ये आप इजीली, ओके। अब इसी क्वेश्चन को अगर आपको इंग्लिश में देखना है तो देख सकते हैं, explain the development of new religious tradition in Buddhism. तो किस तरीके से एक न्यू ट्रेडिशन जो है वो महायान का कैसे यहाँ पे विकसित होता है, बोधिसत्व की अवधारणा क्या थी, मूर्ति में पूजा होने लगती है उसके बारे में, और फिर कैसे हीनयान का विकास होता है, ठीक है, और उसके पश्चात कि हीनयान और थेरवाद बेसिकली होते एक ही हैं, कुछ कुछ डिफरेंस है एक आधा, वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। वेल वैसे आज का हमारा ये जो वीडियो था काफी छोटा मैंने बनाया है, ठीक है। वैसे तो हमारा वीडियो है जो है हर एक चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का 50 मिनट का तो जाता ही है, चालीस, अ, 45 से 50 मिनट का। वेल, इसको हमने 37 मिनट में कंप्लीट कर दिया क्योंकि यहाँ पे ज्यादा क्वेश्चन मैंने नहीं लिए, टोटल 10 ही लिए थे, वैसे 12 से 15 करवाते, ठीक है। तो यहाँ पे आज का हमारा जो टॉपिक था वो हमने कंप्लीट कर लिया है आज के चैप्टर का। एंड आई होप कि आपको बहुत अच्छे तरीके से सारी चीजों को यहाँ पे समझा भी दिया है और आपको समझ भी आ गया होगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और जितने भी क्वेश्चन हैं आई होप आपको समझ में आया होगा। और फिर भी अगर कोई भी कोई क्वेश्चन डाउट होता है आपका तो आप हमें Instagram पे मैसेज कर सकते हो, ये आईडी है और ये हमारा Telegram Group का लिंक है, इसे जरूर ज्वाइन करो। यहाँ पे Updates आपको मिलती रहती है, कुछ कुछ जो नई नई आती रहती है। और हाँ, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें ज़्यादा से ज़्यादा और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक हमें जरूर दीजिए कि आपको वीडियो कैसा लगा, जो भी मैंने आपको समझाया समझ में आया है या नहीं आया, ठीक है। और हाँ, अगर आप चैनल पे पहली बार आ गए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस हम आपके लिए लेके आते रहेंगे। मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी पढ़ते रहेंगे और अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।